हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप लोग का ncert zone में। इस लेक्चर में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं अपना नेक्स्ट सेट, क्योंकि हम देखो पहला सेट डिस्कस कर चुके, दूसरा देखो इस बुक में टोटल कितने सेट है पहले वो मैं बताता हूँ। टोटल आपको पहले देखेंगे delhi police के दो हज़ार बीस में एग्जाम हुआ था, उसका चौदह सेट है। उसके अलावा स्टेनोग्राफर का एग्जाम हुआ था, ssc cpo का एग्जाम हुआ था, सीएचएसएल का एग्जाम हुआ था। उसके अलावा सी सीजीएल का एग्जाम दो हज़ार उन्नीस, सीजीएल का एग्जाम दो हज़ार बीस, सीपीओ दो हज़ार अठारह, दो हज़ार। तो आप बोलोगे कि यहाँ पे तो सिर्फ दो हज़ार अठारह, उन्नीस, बीस है, तो क्योंकि ये बुक आपको पता है ये हमारे किस सीरीज का पार्ट है, rakesh yadav सर का जो बुक डिस्कस कर रहे हैं जिसमें आपको दो हज़ार सत्रह तक का क्वेश्चन मिल रहा है उस बुक में। तो अठारह, उन्नीस, बीस के लिए हमने इस पेपर को चुना है, है उसी का पार्ट। क्लियर। तो दो हज़ार सत्रह तक तो हम सब्जेक्ट वाइज डिस्कस कर रहे हैं, जिसमें हम क्या क्या डिस्कस कर चुके हैं। ancient history का कुछ पार्ट बचा हुआ है, मॉडर्न कंप्लीट है और polity कंप्लीट है। क्लियर। एंड ये है लूस ऑब्जेक्टिव का पार्ट, एक सेम इसी तरह लूसेंट का ऑब्जेक्टिव का पार्ट चल रहा है। आपको इसके बारे में ज़्यादा जानना है तो आप इस नंबर पर मैसेज कर सकते हो। चलिए हम इसमें थर्ड सीरीज डिस्कस करें। चलिए थर्ड सीरीज ये वाला थर्ड सेट, थर्ड सेट में हम क्वेश्चन नंबर वन से क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव तक डिस्कस कर चुके हैं। उसके आगे ट्वेंटी सिक्स से फिफ्टी तक डिस्कस करेंगे। तो चलिए ये सब हम डिस्कस कर चुके हैं। चलिए थर्ड सेट हम डिस्कस करेंगे। ये सेकेंड सेट है, सेकेंड कंप्लीट होने के बाद थर्ड आएगा। एक ही है, आपको पीपीटी भी मैं शेयर कर दूंगा, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। चलिए हाँ, third set question number one हमने डिस्कस कर लिया था। पंखीरा फोक सॉन्ग के बारे में जो कि राजस्थान का है, ये भी डिस्कस कर लिया था। लिविंग और नॉन लिविंग के बीच का लिंक का कौन काम करता है, जास्कर रिवर के बारे में, भारत रत्न, अब्दुल समद, इन सब के बारे में डिस्कस कर लिया था। तो अभी हम डिस्कस करेंगे छब्बीस नंबर क्वेश्चन से। चलिए, how many books, ध्यान देना, how many books Akbarnama written by Abul Fazl is divided into, मतलब अकबरनामा किताब लिखा गया है अबुल फजल के द्वारा, अबुल फजल के द्वारा किताब लिखा है अकबरनामा, वो कितने बुक में डिवाइडेड है ये आपको बताना है। इसमें एक्चुअली तीन ही बुक है, इसमें एक गलत ऑप्शन दिया है, इसमें तीन बुक है, जो ऑप्शन फाइव होना चाहिए नन ऑफ these, इसमें तीन बुक है। मैं वो बुक भी बता देता हूँ।
ठीक है, जो अकबरनामा है वो एक्चुअली तीन बुक है, उसमें उसमें पहला बुक डील करता है अकबर के एंसेस्टर के बारे में, अकबर के एंसेस्टर के बारे में। सेकेंड बुक अकबर के समय के बारे में बताता है, और थर्ड बुक है जिसका नाम है आईने अकबरी। आईने अकबरी को भी आप बताए ना, आईने अकबरी को पांच वॉल्यूम में बांटा गया है। आईने अकबरी को पांच वॉल्यूम में, यानी अकबरनामा तीन पार्ट में, एक में अकबर के एंसेस्टर पुराने, दूसरे में अकबर के बारे में, थर्ड में आईने अकबरी लिखा है, और आईने अकबरी में पांच वॉल्यूम है, याद रखिएगा। ठीक है। Which of the following is longest river of Orissa? Orissa की सबसे लंबी नदी कौन सी है? कृष्णा, महानदी, तापी, गोदावरी। तो देखो तापी यहाँ पे क्या करने आएगा, क्लियर, तापी तो यहाँ पे कुछ करने ही नहीं आएगा। तो आप खुद देखो ना, अगर उड़ीसा के मैप की बात करें तो मेजर रिवर तो आपको महानदी ही लगता है, बाकी तो कोई मेजर रिवर लगती ही नहीं है। क्लियर, महानदी रिवर पे ही है Hirakud dam, Hirakud reservoir Mahanadi river पे ही, तो महानदी ही सबसे लंबी रिवर हुई। क्लियर, महानदी। और एक और चीज थोड़ा याद रखना, हीराकुंड, ओंग जो है, इंदिरा, ये सब क्या है, तेल, ये सब क्या है, महानदी की ट्रिब्यूटरी है। क्लियर, महानदी की ट्रिब्यूटरी। और महानदी यहाँ पे जाके फिर अपना बहुत ज्यादा डिस्ट्रीब्यूटरी बना लेता है। एक है पुरी, जगह का नाम याद रखिए। At the U S Open twenty twenty Indian player Rohan Bopanna ने टीम अप किसके साथ किया कि उसकी जीत हुई, जोड़ी किसके साथ बनाए? तो रोहन बोपन्ना बनाया डेनिस सापा सापावालोव के साथ बनाया था, ये बस याद करिएगा। लेकिन यूएस ओपन का विनर लिस्ट देखते हैं तो मेंस का सिंगल जीता था Dominic Thiem, clear. Women single दी थी वुमेन नाओमी ओसाका। मेंस का डबल एक्चुअली जीता था मैट और ब्रूनो ने मिलके, और वुमेन्स का डबल जीता था लॉरा सिंगमंड और वेरा जोवानेरावा। ये देखना डिफिकल्ट नाम है। अब सिंगल वाले का ज़्यादा करना, इंडिया से रिलेटेड है इसलिए हमने थोड़ा देख लिया कि Indian player Rohan Bopanna Canada के पार्टनर के साथ थे जिसका नाम था डेनियस सापो सापोवालोव। क्लियर। किस आर्टिकल में बताया गया है कि कोई भी constitution prohibit the conferring any degree by Indian except military. Simple ये इस बात का करता है कि कोई आपको टाइटल्स मिला तो टाइटल्स मिला तो टाइटल को आपको नाम के आगे नहीं निकाल लगाना है। ये आर्टिकल अठारह की बात करता है क्योंकि एक फंडामेंटल राइट है, है कि नहीं, फंडामेंटल राइट है जिसमें एबॉलिशन ऑफ टाइटल की बात करता है, लेकिन उसमें मिलिट्री और एकेडमिक वाले को हटा दिया है। ठीक है ना, आर्टिकल अठारह।
Which of the following type of reproduction is produced by a specific cell multiplying and producing large number of cell? ठीक है, क्लियर। तो इसका क्या मतलब, इसका मतलब था रीजनरेशन। रीजनरेशन का मतलब क्या होता है, स्पेसिफिक uh, सेल जो होता है, कोई सेल मल्टीप्लाई करता है और प्रोड्यूस करता है बहुत सारे सेल्स के, मल्टीप्लाई और प्रोडक्शन। क्लियर, तो इसको बोलते हैं रीजनरेशन। ठीक है, दाफला हिल्स कहाँ पे प्रेवलेंट है, ये तो हमें सबको पता है। दाफला यहाँ पे है, दाफला, मीरी, अबोर, मिसमी। ठीक है ना, दाफला का मीरी है, अबोर है, फिर मिसमी, ये सारा अरुणाचल प्रदेश में आपको मिलेगा। उसके बाद गारो खासी जयंती आपको मेघालय मिल सकता है, मेघालय मिल सकता है क्या मिलेगा ही। मिकीर हिल्स यहाँ पे मिलेगा, यहाँ पे पटकई बम, नागा, बरेल रेंज और मीजो मिलेगा। ये थोड़ा ध्यान रखिए, नॉर्थ ईस्ट के सारे ट्रिब्यूटरी, सारे माउंटेन हिल्स वगैरह है। इकतीस as of thirty first August twenty twenty, which of the following was the member secretary of Prime Minister Economic Advisory Council. इसके कौन मेंबर सेक्रेटरी कौन है एडवाइजरी काउंसिल के मेंबर सेक्रेटरी? मेंबर्स देखो, Economic Advisory Council to Prime Minister के चेयरमैन है डॉक्टर विवेक देबराय, याद रखना। ये क्या करता है, एक इंडिपेंडेंट बॉडी है, ध्यान रखना। इसका काम होता है प्राइम मिनिस्टर को एडवाइस देना माइक्रो इकोनॉमिक्स के बारे में। इसके चेयरमैन है विवेक देबराय, लेकिन हमसे मेंबर सेक्रेटरी पूछा हुआ है तो श्री रतन बी पी बैटल, रतन बैटल जो है वो है। पार्ट टाइम मेंबर सब नहीं पूछेगा कुछ नहीं, सिर्फ ये दो नाम है वही इंपॉर्टेंट है। ठीक है, ठीक है, ये है चेयरमैन। ठीक है, ये ये दोनों नाम भी है, ये पार्ट टाइम मेंबर सब है। अतानु दास, जिसको जिनको अर्जुन अवार्ड मिला है, एक्चुअली राजीव गांधी अवार्ड होता है ना, वो सबसे टॉप पे होता है राजीव गांधी अवार्ड, जो कि रोहित शर्मा को इस पर मिला है और भी लोगों को। मैंने एक क्वेश्चन कराया था, अर्जुना अवार्ड मिला है, इसमें ये कौन सा खेल खेलती है? अतानु दास। अतानु दास का आपको फिगर यहाँ पे मिलेगा, ये आर्चरी खेलती है, archery. Clear, Atanu Das clear. इसका अतानु दास का फिगर ये है, ये तो दीप्ति शर्मा का फिगर है, ये ईशांत शर्मा का फिगर है। क्लियर, कोई दिक्कत नहीं। अतानु दास आर्चरी तीरंदाजी खेलती है। ये सब सारे अर्जुना अवार्ड है ट्वेंटी ट्वेंटी के। चलिए, For which of the following books was International Booker Award? International Booker Award जैसे आपको पता है लूसेंट का जब मैं बुक करवा रहा था तो उसमें जब मिसलिनियस वाला टॉपिक हम करवा रहे थे तो उसमें बुकर अवार्ड अवार्ड भी था, तो हम उसके बारे में बेसिक जानकारी के अलावा दो हज़ार बीस में कौन जीता है वो भी बताएं। तो उस किताब का नाम है, देखिए तो किताब का नाम है the discomfort of evening. The discomfort of evening किसके द्वारा लिखा गया? मैरिक लुकास के द्वारा लिखा गया। ये डच के बिलोंग करते हैं, ठीक है। ये एक्चुअली गलत लिखा है, ये एक्चुअली बराबर केव को इंग्लिश में इन्होंने इक्वल केव कर दिया है। बराबर केव कहाँ पे आपको मिलता है? बिहार में मिलता है, ठीक है ना। बराबर केव और दो एक नागार्जुन केव, ये दोनों बिहार में बिलोंग करता है, गया के पास है, क्लियर। और इसमें आपको बराबर का एक दो और याद रखना है। बराबर केव में एक केव का नाम है लोमस ऋषि केव। ये काफी बार एग्जाम में सिंपल ये पूछ लेता है कि लोमस ऋषि केव क्यों है। और बराबर केव, नागार्जुना केव, ये दोनों एक्चुअली अशोका और अशोका का ग्रैंडसन दशरथ ने आजीविका सेक्ट को गिफ्ट करने के लिए बनाया था। क्यों? आजीविका सेक्ट के लोग यहाँ पे स्टे कर सकते थे। तो बराबर केव में कौन कौन है? करना गोपार केव, सुदामा केव, लोमास ऋषि केव, विश्व केव। नागार्जुनी केव की बात करें तो एक नागार्जुनी केव या गोपाया, और भी नाम है बापिया केव और बदाथा केव, बदाथा केव। लेकिन इसका लोमस ऋषि केव एग्जाम में आया हुआ था इसलिए मैं आपको बता दिया। ट्रेडिशनल थिएटर आर्ट होता है माक, मैक। इसका मैक का एक्चुअली वर्ड कहाँ से लिया गया? मंच से लिया गया। मंच तो मंच नहीं होता, मंच, मंच पे सरपंच बनना, ठीक है। तो एक्चुअली मध्य प्रदेश से का ये है थिएटर, क्लियर। मध्य प्रदेश का ट्रेडिशनल हिंदी थिएटर है मैक। इसका देखो यहाँ पे यहाँ पे इस ये वर्ड कहाँ से डिराइव हुआ? जो मंच स्टेज नहीं होता उससे डिराइव हुआ है, ठीक है। नाइन्थ शेड्यूल कब इंडिया के कॉन्स्टिट्यूशन में ऐड हो गया? आपको पता है ऐड किया गया fourth constitutional amendment act nineteen fifty one में। और नाइन्थ शेड्यूल में क्या था कि ऐसे टॉपिक को रखना, ऐसे टॉपिक, इस समझो एक एक ब्लैक बॉक्स है जिसके अंदर अगर आप कुछ रख देते हो तो ये सुप्रीम कोर्ट को दिखाई ही नहीं देता। जब दिखाई ही नहीं देता तो काहे का, जब विजिबिलिटी ही नहीं है तो काहे का जुडिशियल रिव्यू, समझ में? नाइनटीन फिफ्टी वन में। और इस समय प्राइम मिनिस्टर कौन थे? इस समय प्राइम मिनिस्टर थे जवाहरलाल नेहरू, ठीक है।
According to census twenty twenty the population of which of the following U T is least compare to other three option. सबसे कम किसका है? अगर मैं मैं बात करूँ सबसे कम, तो आपको सबसे कम तो लक्षद्वीप का होगा, ठीक है ना, तो सबसे कम है लक्षद्वीप, ठीक है ना। सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन है दिल्ली, फिर जे एंड के, फिर पुडुचेरी, फिर चंडीगढ़, फिर दादर नगर हवेली और दमन और दीव, फिर अंडमान और निकोबार, लद्दाख और लक्षद्वीप। सबसे कम ये है, फिर लक्ष लद्दाख है। ये एक्चुअली ये क्वेश्चन सही से दिया नहीं था, ये आप लोग देख लेना, बट मुझे ये समझ नहीं आ रहा कि क्या पूछना चाह रहा है, क्योंकि यह यार कुछ अजीब लिखा हुआ है, ठीक है, इसलिए मैं डायरेक्ट आंसर भी बताता, लेकिन मुझे ये पता नहीं चल रहा है क्या लिखा हुआ है, ठीक है। पहले क्या होता था कि अगर आप बैंक, कितना बैंक डिपॉजिट पे आपको इंश्योरेंस मिलता था, पहले वन लाख था, अब इसको कर दिया गया फाइव लाख। देखो किस आर्टिकल में राइट ऑफ माइनॉरिटी की उसको एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन एस्टैब्लिश करने का कर सकता है, राइट कहाँ पे है? तो देखो दो राइट है, एक है आर्टिकल उनतीस, ये मैंडेट करता है कि कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं होना चाहिए on the ground of religion, race, caste, sex, place, any of them. Article thirty क्या करता है? मैंडेट करता है कि सारे माइनॉरिटी, चाहे वो किसी भी रिलीजन लैंग्वेज को हो, shall have right to establish and administer educational institution for their own choice. समझ में आया कि भाई चाहे कोई भी माइनॉरिटी हो, अपने रिलीजन को, अपने लैंग्वेज, मतलब वो एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन एस्टैब्लिश कर सकता है, ठीक है। चलिए, तो आर्टिकल थर्टी को हम चार्टर ऑफ एजुकेशन राइट भी बोलते हैं। मदरसा जो एडमिनिस्टर किया जाता है इसी आर्टिकल के अंदर किया जाता है, ये ध्यान रखें। Article thirty. British East India Company का जो मोनोपोली था, कि मोनोपोली जो of doing business with India was abolish by law of which of the following year, किस कानून में ये खत्म कर दिया गया, ये आपको बताना। ये है एटीन थर्टीन के एक्ट में। इसमें एक चीज और मैं बताता हूँ, एक्चुअली यहाँ पे एटीन थर्टीन में इंडिया के साथ मोनोपोली तो खत्म कर दिया था, साथ ही साथ बोला था कि और बीस साल तुम्हारे पास ऑप्शन है, मतलब देखो और बीस साल के लिए इंडिया में अभी भी इसको मोनोपोली किसी पर्टिकुलर चीज में था, जैसे इसके पास मोनोपोली अभी भी था टी के साथ, टी ओपीएम वगैरह और चाइना के साथ, यहाँ पे अभी भी मोनोपोली है, लेकिन बोल गया दिया गया था कि बीस साल में ये भी हम खत्म कर देंगे। समझ में आया ना, ये बीस साल में ये भी हम खत्म कर देंगे।
और एक्चुअली अठारह सौ तेरह के एक्ट में एक और प्रोविजन आया था एजुकेशन के लिए। एजुकेशन के लिए एक लाख रुपए ये स्टेट क्या कर सकते हैं, असाइड कर सकते हैं एजुकेशन में बढ़ावा देने के लिए, लोगों के ऊपर एजुकेशन में खर्चा करने के लिए। आर्टिकल इक्कीस ए है जो राइट टू एजुकेशन की बात करता है, ये आया है दो हज़ार दो में। क्लियर, राइट टू एजुकेशन दो हज़ार दो में, ये छियासी कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट। लेकिन मैं एक चीज़ बता दूं, इसके लिए कानून एक्चुअली बहुत बाद में बना, दो हज़ार आठ नौ के आसपास कानून, क्योंकि आप संविधान में तो ले आए लेकिन कानून आप बना रहे हो बाद में, समझ में आया? स्मॉल कॉन्स्टिट्यूशन, इसको मिनी कॉन्स्टिट्यूशन बोलते हैं, मिनी, क्योंकि बहुत ज्यादा बदलाव हो गया forty second constitutional amendment nineteen seventy six में। इसमें से कौन सा प्रोटीन है जो डाइजेस्टिव एंजाइम जो स्मॉल इंटेस्टाइन से सिक्रीट होता है, स्मॉल इंटेस्टाइन से सिक्रीट होने वाला है? एक तो है माल्टेज, क्लियर, माल्टेज, और एक होता है पैनक्रियाज एमाइलेज, ठीक है ना। तो यहाँ पे ऑप्शन देखते हैं, तो यहाँ पे आपको दिखेगा, यह सब मैं आपको करवा चुका हूँ डिटेल में। यहाँ पे आपको ट्रिप्सिन जो है, ट्रिप्सिन, ठीक है ना, ट्रिप्सिन, कोई दिक्कत नहीं। यहाँ पे अलग अलग टाइप के हैं, जैसे प्रोटीन डाइजेशन के लिए, कार्बोहाइड्रेट डाइजेशन के लिए कौन सा एंजाइम है, न्यूक्लिक एसिड के लिए कौन सा डाइजेशन है, फैट डाइजेशन के लिए क्या क्या है, समझ में आया ना। इसीलिए इसीलिए इतना लंबा चौड़ा हो गया, सारे को एक जगह इकट्ठा करके रख दिया। Which of the following specific tissue are not found to conduct water, मतलब कौन इसमें tissue are not found to conduct water। देखो इसका आंसर होता है फ्यूनेरिया। फ्यूनेरिया एक्चुअली है क्या, ये एक जीनस है जिसमें बहुत सारे स्पेसीज होते हैं मॉसेस के, ये याद रखना है, क्लियर। और वहाँ पे कोई स्पेसिफिक टिश्यू नहीं होते वाटर को कंडक्ट करने के लिए, कोई स्पेसिफिक टिश्यू नहीं होते मॉसेस में, वही बताया है। और किस जगह पे आपको किस जगह पे आपको मिलेंगे मैकडो, देखो मैक मैक्लोडगंज, मैक्लोडगंज का प्रवर्तित पर्वतीय स्थल कहाँ पे? हिमाचल प्रदेश में, याद रखना। ये तो जगह आपको लिख दे, याद कर देना है। ये एक्चुअली आपको धौलाधर के पास मिलेगा, धौलाधर में जो कंग, कंगरा वैली है ना उसके पास आपको मिलेगा, ठीक है ना। नेक्स्ट है, एक किसी प्रकार के सॉइल है जिसमें आपको जो छोटे छोटे पार्टिकल है वो ज़्यादा है as compare to large particle, इसको हम क्या बोलते हैं? देखो मैं मैं आपको बताता हूँ सिंपल। क्लियर। तीन टाइप के याद रखिए, तीन टाइप के पार्टिकल्स होते हैं। एक होता है सैंड, एक होता है सिल्ट और एक क्ले। तो सैंड होता है जो सबसे लार्ज होता है, मतलब ग्रेवल्स को तो छोड़ ही दो, ये तो बिल्कुल बड़े बड़े पत्थर हो गए। सैंड होगा तो लार्ज होगा, फिर सिल्ट, फिर क्ले। अगर कोई कोई पार्टिकल मतलब कोई मिट्टी जिसमें सैंड की मात्रा ज़्यादा होगी तो उसको हम सैंडी सॉइल बोलेंगे, मतलब सैंड की मात्रा ज़्यादा, ये दोनों कम। लेकिन कोई अगर सॉइल में ये ज़्यादा होगा तो उसको हम स्मूथ या क्लेई सॉइल बोल सकते हैं, क्लेई क्लेई सॉइल बोल सकते हैं या स्मूथ बोल सकते हैं, बिल्कुल बिल्कुल एकदम अच्छा सा रहेगा। लेकिन अगर किसी में अगर forty percent sand, forty percent silt और ट्वेंटी परसेंट क्ले हो तो इसको हम लोमी सॉइल बोल, इसको परफेक्ट लोमी सॉइल बोल देंगे। तीनों अगर मिक्स हो तो लोमी बोलेंगे, लेकिन इसको परफेक्ट लोमी बोलेंगे, ठीक है। तो इसमें हमसे पूछा है कि जिसमें लार्ज स्मॉलर पार्टिकल, छोटे पार्टिकल ज़्यादा है, यानी ये वाला क्लेई वाला ज़्यादा है, तो थोड़ा आपको क्लेई टाइप का दिखेगा, क्लेई क्लेई थोड़ा ज़्यादा स्मूथ होता है, ठीक है ना, चिकनी मिट्टी। दो हज़ार बीस का वर्ल्ड फूड प्राइज किनको मिला है ये याद रखिएगा, ये मिला है रतन लाल को। दो हज़ार बीस का वर्ल्ड फूड प्राइज मिला है रतन लाल को। ये नेटिव है, इंडियन के नेटिव है, लेकिन सिटीजन है यूनाइटेड स्टेट के, ठीक है ना। और ये सॉइल सेंट्रिक अप्रोच के कारण, ताकि सॉइल को ज़्यादा अच्छा से तवज्जो देना है, ताकि फूड के प्रोडक्शन को इंक्रीज किया किया जा सके, इसलिए इसमें इन्होंने काम किया है। लास्ट क्वेश्चन है, एक नया अवार्ड्स इंट्रोड्यूस किया गया, जीवी जीवी राजा अवार्ड है actually, G V Raja award for sports person के, क्लियर। और जीवी राजा अवार्ड है, किसने इनिशिएट किया है? केरला ने इनिशिएट किया है, केरला ने। चलिए ठीक है। और एक और चीज़ मैं बताता हूँ, इस सीरीज को आप ज्वाइन कर सकते हैं क्योंकि ये लार्जर इसी सीरीज का पार्ट है, लूसेंट ऑब्जेक्टिव और rakesh yadav सर का। अगर दोनों सब्जेक्ट आप लेते हो तो पाँच सौ पड़ेगा। इसको मैं करवाता हूँ कैसे, यूट्यूब पे ही तो डालता हूँ, लेकिन अनलिस्ट कर देता हूँ ताकि उसका लिंक आपको टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाए जब आप टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करोगे, ठीक है। आप इस नंबर पे मैसेज कर लेना, फोर एट फाइव, क्लियर। कोई भी डाउट हो यहाँ पे क्लियर हो जाएगा और यहीं पे आपको ज्वाइन करवा दे। एक हमारा और कोर्स है जिसमें हम फोकस इस पे कर रहे हैं और इस पे, क्योंकि लूसेंट तो हमारा हो ही चुका है, क्लियर। इसमें आपको अच्छे से डिटेल में करवाया जा रहा है, ऑलरेडी काम चल रहा है। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में, और इसका प्राइस आपको सिक्स हंड्रेड पड़ेगा, ठीक है। आप ज्वाइन कर सकते हैं जल्दी से जल्दी। चलिए, thank you so much.